इस 10 मिनट वाले फेशियल में आपको क्या करना है, सबसे पहले कॉफ़ी पाउडर लेना है। जी हाँ, कॉफ़ी पाउडर से आपको फेशियल करना है तो कॉफ़ी पाउडर लेना है। उसमें थोड़ा सा नारियल तेल आप मिला सकते हैं या कॉफ़ी पाउडर को पानी के साथ मिक्स करके उसमें थोड़ा सा शुगर डाल लें। शुगर डालने के बाद अच्छे से पेस्ट बना के अपने फेस पे अप्लाई कर लें, एज ए स्क्रबर, स्क्रबर के रूप में अप्लाई कर लें और इसे अच्छे तरीके से अपने फेस पे लगा लें और जेंटली बिल्कुल हल्के हाथों से रब करते हुए लगाएं। पाँच से सात मिनट तक ऐसे प्रोसेस को करें, हल्के हाथों से रब करें और कुछ देर के बाद इसे पानी से, नॉर्मल वाटर से अपने चेहरे को धो लें। ये पहला स्टेप हुआ जो कि कंप्लीट हुआ। दूसरे स्टेप में आपको क्या करना है, कॉफ़ी पाउडर लेना है, उसमें नारियल तेल यानी कोकोनट ऑयल, नारियल तेल को मिलाना है, थोड़ा चुटकी भर हल्दी डालना है उसमें और दही एक स्पून, जितना दही आप लें कि अच्छे तरीके से पेस्ट बन जाए। उस पेस्ट को अच्छे तरीके से तैयार कर लेना है। तैयार करने के बाद अपने फेस पे लगा लेना है। 10 से 15 मिनट तक इस फेस पैक को अपने फेस पे रहने देना है। उसके बाद नॉर्मल वाटर से अपने फेस को धो लेना है। धोने के बाद इस फेस पैक को लगाने के और धोने के बाद आप चाहें कि अच्छा सा टोनर अपने फेस पे अप्लाई कर सकते हैं। मैं एज ए टोनर आपको रोज़ वाटर यानी गुलाब जल रिकमेंड करूँगी। आप गुलाब जल को अपने फेस पे एज ए टोनर के रूप में लगा सकती हैं, या आपको अगर कोई और टोनर सूट करता हो, पसंद हो, या आपके स्किन बेस्ट स्किन के हिसाब से आप अपने टोनर को अप्लाई करती हो तो उस तरीके से आप अप्लाई कर सकती हैं। और वैसे भी आपको कोई भी चीज़, फेस पैक हो, कुछ भी टोनर आपकी स्किन के हिसाब से ही अप्लाई करना चाहिए, तो आप अप्लाई कर सकती हैं। अगर मैंने बताए हुए इंग्रेडिएंट्स जो भी यहाँ पे मैंने बताए हैं उनमें से किसी भी चीज़ से आपको एलर्जी है तो उसे अप्लाई ना करें। अगर आपको लगता है अप्लाई करने से पहले मैं टेस्ट करना चाहती हूँ तो मैंने हमेशा बताया है कोई भी चीज़ अप्लाई करने से पहले आप उसे अपने कान के पीछे वाले भाग एरिया पे अप्लाई कर लें और कुछ देर तक रहने दें। और अगर आपको सही लगा बिल्कुल अच्छे तरीके से उसे आप अप्लाई कर सकते हैं अपने फेस पे। तो कॉफ़ी लगाने से क्या फ़ायदा होगा, कॉफ़ी पाउडर बहुत ही अच्छा होता है एक स्किन के लिए, या आपके स्किन प्रॉब्लम को दूर कर, कर बहुत सारे स्किन प्रॉब्लम है उनको दूर करता है, स्किन पिगमेंटेशन को दूर करता है, आपकी स्किन को टाइट बनाता है और अच्छा दिखाता है एंड ग्लोइंग बनाता है। तो ये सबसे बेस्ट और आसान फेशियल है, आप अपने घर पे कर सकते हैं।